नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं झाबुआ लाइव। मैं हूं भूपेंद्र सिंह नायक। मैं वर्तमान में पिटोल से दो किलोमीटर दूर छोटी बावड़ी में हूं। यहाँ एक विशाल कन्या परिसर का निर्माणाधीन है, निर्माण भी चल रहा है और एक कन्या परिसर बन के तैयार है। इनका आज विधिवत यहाँ उद्घाटन हुआ। मुख्यमंत्री द्वारा वर्चुअल उद्घाटन किया गया। वहीं जिले के सत्ताधारी दल के नेता एवं प्रशासनिक अधिकारी भी यहाँ उपस्थित रहे। पर इतने बड़े राशि के निर्माण के भवन के उद्घाटन में यहाँ के लोकल जनप्रतिनिधि लोग हैं, न तो उनको बुलाया गया, न ग्रामीणों को बुलाया गया, न यहाँ पिटोल प्रॉपर की लोकल मीडिया पत्रकार लोगों को बुलाया गया। उनको दूर रखना बहुत बड़ा सवाल है कि शासन जब लाखों करोड़ों का व्यय करके जनता के लिए, जनता के बच्चों के लिए, ग्रामीण बच्चों के विकास के लिए इतना बड़ा परिसर करती है, तो फिर ग्रामीणों को इनसे दूर रखने की क्या आवश्यकता थी। माना कि कोरोना काल चल रहा था, सौ सवा सौ लोगों को ज़्यादा इकट्ठा होने की इजाज़त नहीं है, पर यहाँ बड़ी भारी एक स्क्रीन लगाई गई, बड़ी भारी टेंट के तामझाम किए गए, उसके बावजूद भी यहाँ के लोकल ग्रामीणों को और मीडिया को नहीं बुलाया गया। वहीं विपक्ष के दल के यहाँ के जन जनपद सदस्य हैं, उन्हें भी यहाँ आमंत्रित नहीं किया गया। सवाल यह कि ग्रामीणों के बीच में जब होता है तो सत्ता और विपक्ष नहीं देखा जाता है और ग्रामीण लोगों को उसमें शिरकत कराई जाती है, परंतु यहाँ नहीं कराया गया। इसका आक्रोश है यहाँ के जनपद प्रतिनिधि श्री पेमा भाभोर पे। उन्होंने उनकी पीड़ा झाबुआ लाइव को बताई है।
नमस्कार दोस्तों, मैं पेमा भाभर बावड़ी जनपद सदस्य। मैं मुझे आज दुख हुआ इस बात का कि हमारे क्षेत्र में एक इतनी ग्रामीणों की ज़मीन इन्होंने छीनी या ली या दी, पर आज हमने इतना दुख दे बैठ के गाँव की गाँव के लोगों का विरोध झेला। गाँव ने हमें ये भी कहा कि इन्होंने ज़मीन बेच खाई। आज हमने वो विरोध झेलने के बावजूद आज हमें आज ये बन के तैयार हुआ ये बिल्डिंग, तो हमें मालूम ही नहीं पड़ा कि कब उद्घाटन क्या करा। रात को गाड़ियाँ आती जाती हमने देखी तो हमें बाहर से सूचना मिली कि कल उद्घाटन है। फिर हम सुबह आए, यहाँ अधिकारी खड़े, उनसे पूछा क्या सर आज कहीं उद्घाटन हो रहा? तो बोला हाँ हो रहा है, पर यह तो खाली यहाँ के लोगों को, यह दस बीस लोगों के लिए ही है। फिर मैंने पूछा कि जो अंदर इधर टेंट आपने लगाया है, आप बोल रहे हो कि गिने चुनों को ही बुलाया गया है, तो मैं यहाँ से जनप्रतिनिधि हूँ और मेरे सरपंच भी है गांव के मुखिया, तो उनको आपने इन्वॉल्व क्यों नहीं करा? तो उन्होंने सीधा सही बोला कि ये तो पार्टी का प्रोग्राम है। इसके बाद मैं पिटोल गए, पिटोल से वापस रिटर्न हुआ। फिर बाद में आकर मैंने एसी साहब से जीदू रुबरू बात करी। एसी साहब से मैंने यही सवाल पूछा, साहब यह पार्टी का प्रोग्राम है, पार्टी का प्रोग्राम है या सरकारी प्रोग्राम है? तो एसी साहब ने बोला कि ये तो सरकारी प्रोग्राम है। तो सरकारी प्रोग्राम है तो हम यहाँ के जनप्रतिनिधि है, सरपंच है, तो हमको इन्वॉल्व क्यों नहीं करा सर? हमारी क्या दिक्कत है? तो बोले ये तो हमने यहाँ के लोकल अधिकारियों को बोल दिया था, टीचरों को बोला था। तो इन टीचरों को मैंने पूछा सर हमारे को आपने नहीं बोला इसका कारण? तो बोले ऐसी कोई बात नहीं, हमें इन्होंने हमको बताया ही नहीं है कि इन लोगों को बुलाना। तो हमें इस बात का दुख है कि हम क्या सत्ता विपक्ष में बैठे इसके लिए नहीं बुलाया? तो गांव में कौन सी विपक्ष और पार्टी का रहता? हम गांव वाले सीधे एक दूसरे का मिलाप में रहते हैं और हमारा कोई ऐसा वो है नहीं कि हम पक्ष विपक्ष को देखते हैं। गांव में बैठे तो हमारे गांव में विकास हुआ तो इसकी हम सराहना कर रहे, पर हमें आज नहीं बुलाए इसका दुख तो हुआ हमें। और गांव लोगों हमारा विरोध कर रहे थे ज़मीन के बाबत में। एक तो हमने को विरोध झेलना पड़ा, उपरांत में अधिकारी लोग हमें ये नहीं देते, सर्वेक्षण नहीं दे रहे और बुला नहीं रहे, आमंत्रित नहीं कर रहे। तो इसका दुख हमें आज हुआ। हमने विधायक साहब से बात करी है झाबुआ जाके मैंने, और इसकी रुक रुक कहीं कहीं हम बात करेंगे, बैठक करेंगे कि इसके बारे में बैठक करेंगे ज़रूर, और जो भी होगा उसका निर्णय करवाएंगे।
देखा, एक जनप्रतिनिधि अपनी समस्या बत, मतलब पीड़ा बता रहा है कि ग्रामीण क्षेत्रों में अगर ऐसे उद्घाटन होते हैं तो इनको शामिल नहीं किया जाता है। इस ज़मीन की एक विगत हिस्टोरी बता दूं कि इस ज़मीन में भाई के भाई भाई के बच्चे आपस में कब्जा करते थे और कब्जा करने की बात पे ही यहाँ भाई भाई के बच्चों में हत्याएं हुई, तीर चले, मर्डर हुए। उसके बावजूद सरकार ने निर्णय लिया था कि इतने बड़े परिसर में यहाँ ज़िले का एक अच्छा भवन, कन्या परिसर बनाया जाए और यहाँ बच्चों के पूरे ज़िले की बालिकाओं का अध्ययन हो। ये रेसिडेंशियल छात्रावास है यहाँ और यहाँ बच्चियाँ पढ़ाई करेगी। यहाँ जो टीचर लोग रहेंगे, जो स्टाफ शिक्षक लोगों का रहेगा, उनका भी रेसिडेंस एरिया यहाँ बनाया गया है। परंतु सोचने का विषय है कि मीडिया को दूर रखना और लोकल जनप्रतिनिधियों को दूर रखना कहाँ का न्याय है। बने रहिए झाबुआ लाइव के साथ।